विद्धूत शुरक्षा तेक जड़का लगता है और सो मिली एंपीर दारा जिदी गुजर जाती है तो ब्रत्यू हो जाती है इसमें यदि को ज्यक्ति विद्धू सप्लाई के संपर्द में है तो सर्वपतम उसे सप्लाई काट कर छुड़ाना चाहिए यदि मुख मुख्य स्विच या प्लद दूर ह करने तो अपने आपको विध्यू द्रोधि मनाकर प्लिक जड़ाना चाहिए यदि विद्धू उपर अर्था उंचाय पर है तो उसे गिड़ने से वचाने काभी प्रबंधन करना चाहिए यदि प्लिक जड़ए हो तो उसके जत्म को द्रेस्टिन से ढग देना और कि यदि बेपत्व है पर न सास ले रहा है तो गरदन और कमर के कपड़ को घिला कर देना चाहिए और उसे ठेक से ठेक होने के लिए आराम से लेका देना चाहिए यदि बेपत्व स्वास नहीं ले रहा है तो सर्व प्रतम उसे उसके मुख पर रुमाल रख कर स्वेम जोर से अपने फेफडों में स्वास भरे और जोर से अपने होटों को प्योडी द्रेप्ति के होटों के साथ मिला कर पूरी वायू उसके मुख में भर दें यदि यह प्रक्रिया शिग्रतास से बार बार दोलाने चाहिए जिससे पेड़ी प्यत्ति की सासे चल सके और यह थार्थ समय शिग्र डॉक्टरी की मदद लें झाल